नमस्कार दोस्तों, स्वागत है। दोस्तों, आपके जीवन में किसी और चीज़ का महत्व हो ना हो, लेकिन कपड़ों का महत्व ज़रूर होता है। किसी भी इंसान के लिए कपड़े बहुत ज़रूरी होते हैं। अगर किसी को किसी पार्टी में जाना हो, किसी शादी में जाना हो या कहीं भी जाना हो, कपड़े बहुत ज़रूरी होते हैं। ऐसे में सवाल उठता है कि हम अपने पुराने कपड़े किस दिन हटाएं या किस दिन पहने या फिर किस दिन उतार फेंके या फिर हम उसकी जगह में नए कपड़े कब ले आए। क्या आपको पता है कि आप जो पहनते हैं या जो नहीं पहनते हैं उसका आपके जीवन में बहुत असर पड़ता है। दोस्तों, हमारे जो कपड़े होते हैं वह शुक्र ग्रह का प्रतिनिधित्व करते हैं और शुक्र ग्रह हमारे जीवन में सुख, समृद्धि और ऐश्वर्य लेकर आता है। वहीं अगर आपका कपड़े खराब है और उनमें कटे फटे हुए हैं कुछ या फिर कुछ बुरे कपड़े हैं, तो वहीं हमारा जो ऊर्जा है वह कम हो जाती है और हमारे जीवन में कई तरह के बुरे परिणाम देखने को मिलते हैं। इसलिए कहा गया है कि अगर आप अच्छी तरह से रहोगे, अच्छी पर्सनैलिटी रखोगे तो आपका व्यक्तित्व भी वैसा ही उजागर होगा और अगर आप खराब ढंग से रहोगे तो आपका व्यक्तित्व का आकर्षण और कम हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर आप भी सुख, समृद्धि और ऐश्वर्य पाना चाहते हैं तो अगर आपके घर में कोई खराब कपड़े हैं, अगर वह कपड़े आप ऊपर से नहीं पहनते हो, अंदर से पहनते रहोगे, जैसे कि बनियान या अंडर गारमेंट्स है, वह सब कटे फटे रहते हैं, तो इन सभी कपड़े को जल्दी से जल्दी आप हटा दीजिए, नहीं तो यह सब पहनते रहने से आपके शरीर की ऊर्जा कम होने लगती है। अंडर गारमेंट्स भी फटी हुई नहीं पहनना चाहिए, नहीं तो उससे वैवाहिक जीवन में दिक्कतें आती है। इससे आपका शुक्र ग्रह बिल्कुल ही नीच के हो जाते हैं और आपके घर में असंख्य तरह के परेशानियां आना प्रारंभ हो जाती है। बहुत सारे भाई लोग फटे बनियान पहन लेते हैं या बहुत सारी महिलाएं फटी हुई ब्लाउज पहन लेती है, तो इस तरह के कपड़े पहनने से आपको कई सारी बीमारियों से उलझना पड़ सकता है, जैसे कि फटी बनियान आपको दिल का रोग और मानसिक रोग दे सकता है। आपके फटे हुए ब्लाउज आपके पति के साथ आपके झगड़ों का कारण बन सकती है। वहीं आपका फटा हुआ पेटीकोट या फिर कोई अलग तरह के कपड़े भी आपको बहुत सारी बीमारियां दे सकते हैं और आपके मानसिक कष्ट का कारण बन सकते हैं। तो दोस्तों, इस तरह के जो भी कपड़े हैं हमें उसे हटा देना चाहिए। अब बात आती है कि इन कपड़ों को आपको कब हटाना है। दोस्तों, फटे हुए कपड़े को आप शुक्रवार के दिन भी हटा सकते हैं और दूसरा शनिवार को भी हटा सकते हैं। शनिवार एक ऐसा दिन होता है जिस दिन घर में कुछ नकारात्मक चीज़ पैदा करने वाली जो भी चीज़ होती है उसे हटा देना चाहिए। दोस्तों, बहुत सारे लोग थोड़े बहुत पुराने कपड़े रखते हैं ताकि कुछ साफ सफाई में काम आ जाए, वह अलमारी के लिए किसी कोने में रख देते हैं, लेकिन इस तरह के कपड़े साल दो साल तक एक ही जगह पर पड़े मत रहने दीजिए। उसे आप महीने दो महीने में थोड़े समय के लिए ही सही बाहर जरूर निकालिए, धूप जरूर लगाइए, क्योंकि सूर्य में सात तरह के तरंगे होते हैं जो कि सारे नेगेटिविटी को दूर कर सकते हैं। इसलिए जब आप वह कपड़े थोड़ी देर के लिए धूप में रखेंगे तो उसकी जो भी नकारात्मक ऊर्जा है वह कम हो जाएगी। अब आपके मन में सवाल आता होगा कि पुराने कपड़े को किसको दान देनी चाहिए। अपने पुराने कपड़े कभी भी किसी को दान कहकर मत दीजिएगा कि आप दान कर रहे हैं। और कपड़े देने का भी एक तरीका होता है। आपके पहने हुए कपड़े किसी को आप ऐसे नहीं दीजिएगा।
उसमें आपकी ऊर्जा रहती है। कभी भी किसी को कपड़े दे तो उसे धोकर ही दे। पुराने कपड़े सिर्फ उसे ही दीजिए जिसे उस कपड़े की बहुत ही ज़रूरत है, या फिर अगर किसी को दान देना ही है तो नए कपड़े ही हमेशा दीजिए, क्योंकि पुराने कपड़े हमारे लिए अनुपयोगी हो जाती है, इसलिए हम उसे किसी और को देते हैं। और अगर उस व्यक्ति को उस कपड़े की ज़रूरत भी ना हो तो वह दान नहीं कहलाता है। और अगर आप किसी ज़रूरतमंद को इसे देते हैं तो उसके बहुत ही अच्छे परिणाम होते हैं, क्योंकि उसे इस कपड़े की ज़रूरत थी और इसकी आपको कुछ दिवाई तो ज़रूर लगती है। तो जब भी आप किसी इंसान को पुराने कपड़े देते हैं तो उसे ही दीजिए। तो जब भी आप किसी इंसान को पुराने कपड़े देते हैं तो उसे ही दीजिए जिसे इसकी ज़रूरत हो, उसे इस चीज़ की आवश्यकता हो, यह कपड़ा मिलने से ज़्यादा उसका फ़ायदा हो। अब दोस्तों बात आती है अंडरगारमेंट्स की, जो किसी को दे नहीं सकते, जो किसी की काम नहीं आती है। उन कपड़ों को आप जला सकते हैं या बाहर फेंक सकते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं कि अगर हम नए कपड़े खरीद रहे हैं और अगर हम नए कपड़े पहनना चाहते हैं तो हम किस दिन नए कपड़े पहनने का शुरुआत कर सकते हैं। नए कपड़े पहनना दोस्तों आप पूजा पाठ के दिन शुरू कर सकते हैं, या फिर बुधवार, गुरुवार और शुक्रवार, यह तीनों ही दिन बहुत ही बढ़िया रहता है। खास करके गुरुवार और शुक्रवार के दिन अगर आप नए कपड़े पहनते हैं तो जीवन में सुख, समृद्धि और सफलता लेकर आता है। तो दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप हमारे चैनल में नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलना, जिससे कि आपको हमारे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। जय श्री कृष्णा।